दोस्तों आपको पता होगा मार्केट में ऐसे बहुत सारे पोर्टल आ चुके हैं जिस पोर्टल का यूज आप Aadhaar card, PAN card, voter I card, Kisan registration, KYC ये सभी काम करने के लिए करते हैं। जैसे कि उसमें आपको 500 या 200 या 100 सर्विस आपको मिलती है, लेकिन आज हम एक ऐसे पोर्टल के बारे में बात करने वाले हैं जिस पोर्टल में आपको इतनी सर्विस मिलेगी कि आपको इतनी वहां पे काम मिलेगी कि आप सोच भी नहीं सकते और आईडी आपको बिल्कुल फ्री में मिलने वाली है, उसकी कोई भी चार्ज नहीं लगेगी। तो चलिए दोस्तों आपको पूरी जानकारी देते हैं, तो वीडियो का एक भी स्टेप आप मिस नहीं कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या क्या है कि आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप डेस्कटॉप किसी से काम कर रहे हैं, आपको गूगल पे आ जाना है। ठीक है, गूगल पे आने के बाद यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे आपको सर्च क्या करना है, तो यहाँ पे सर्च करना है I N D I A India आपको सर्च करना है और यहाँ पे S E R V I C, ठीक है, service portal P O R T A L, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ इतना ही सर्च करना है। क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं इंडिया सर्विस पोर्टल, ठीक है, मतलब आपको यहाँ पे इंडिया सर्विस पोर्टल में आप बिल्कुल फ्री में इस पोर्टल का आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारे सर्विस देखने को मिल जाती है। यहाँ पे फर्स्ट में ही आपको यहाँ पे इंडिया सर्विस पोर्टल यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं नेशनल गवर्नमेंट सर्विस पोर्टल, ठीक है, यहाँ पे आपको ऊपर में ही birth certificate, death certificate, marriage certificate and job से रिगार्डिंग भी आपको यहाँ पे काम मिल जाता है, बर्थ सर्टिफिकेट और भी बहुत सारे यहाँ पे वर्क आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे फर्स्ट में ही आपको नेशनल गवर्नमेंट सर्विस पोर्टल पे क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों जैसे ही हम क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद जब यहाँ पे आप आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आ गया है एजुकेशन एंड लर्निंग से रिलेटेड आपको यहाँ पे सर्विस मिल जाएगी। यहाँ पे आपको हेल्थ एंड वेलनेस से रिलेटेड, उसके बाद electro electric water and local service आपको देखने को मिल जाएगी। आसपास में बहुत सारे सर्विस आपको यूज करते होंगे, आपको पता ही होगा। मनी एंड टैक्स से रिलेटेड सर्विस आपको मिल जाएगी, ठीक है, जॉब, जस्टिस, लॉ और यहाँ पे ट्रेवल एंड टूरिज्म से रिलेटेड सर्विस आपको मिल जाएगी। बिजनेस एंड सेल्फ एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड सर्विस आपको मिल जाएगी। बर्थ सर्टिफिकेट बना सकते हैं, डेथ सर्टिफिकेट बना सकते हैं, मैरिज सर्टिफिकेट और चाइल्ड केयर से रिलेटेड सर्विस आपको यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। उसके बाद जब दोस्तों आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे आपको एम ओ फाइनेंस की सर्विस मिल जाती है। उसके बाद छियानवे जो सर्विस है पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस, छिहत्तर सर्विस है हेल्थ एंड वेलफेयर के, और यहाँ पे और भी बहुत सारे सर्विस जो है यहाँ पे आगे बढ़ा बढ़ा के आप देख सकते हैं, ठीक है। अगर दोस्तों पूरी सर्विस की बात करते हैं तो पूरी सर्विस 12,612 सर्विस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है।
जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और इस सर्विस पोर्टल में आपको अगर आईडी लेते हैं तो बिल्कुल फ्री में आपका रजिस्ट्रेशन होता है। यहाँ पे आप नीचे आएंगे, ठीक है। नीचे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं apply for PM Kisan registration Samman Nidhi registration, ठीक है। इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पीएम किसान रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं मोदी सरकार की गारंटी किसान को हर साल 6000 पीएम किसान सम्मान निधि योजना से 5 साल बेमिसाल, ठीक है, यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। मतलब आप यहाँ पे आप किसान रजिस्ट्रेशन अगर करते हैं तो यहाँ पे पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत आपको हर एक साल 6000 रुपए तक आपको यहाँ पे मिलने वाली है, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों ने किसान रजिस्ट्रेशन कर लिया है, अगर आपने नहीं किया है और आप करना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप यहीं से कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों देखेंगे, यहाँ पे आपको ऊपर में ही आपको न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना है। फॉर्म भरने में ज्यादा कुछ आपको नहीं करना है। आपको यहाँ पे रूरल एंड अर्बन, अगर आप गांव के क्षेत्र से हैं तो रूरल पे क्लिक करेंगे, शहरी क्षेत्र से है तो अर्बन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको आधार नंबर दे देना है। आधार नंबर देने के बाद मोबाइल नंबर आपको दे देना है। स्टेट, जिस भी स्टेट से आप आते हैं उस स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है। आपको ऑल स्टेट यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। आप जिस भी स्टेट से आते होंगे ये आपको दिख जाएगा। अंडमान निकोबार, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम, बिहार, चंडीगढ़, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गोवा, गुजरात, हरियाणा और भी बहुत सारे आपको स्टेट यहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है। तो जिस भी स्टेट से आप रहेंगे यहाँ पे आप फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे आपको गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर और आपके आधार नंबर पर ओटीपी जाता है और यहाँ से रजिस्ट्रेशन की शुरुआत आप कर सकते हैं। अब दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा पीएम किसान सम्मान निधि योजना में हर एक साल केवाईसी भी होता है, ठीक है। तो आपको पता होगा इसके लिए आप नियर बाई जो भी साइबर कैफे है, डिजिटल कैफे है, वहां पे आप जाते हैं, ठीक है। वहां पे अब जाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट यहां से ई केवाईसी करना है, बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे, देख सकते हैं कि ओटीपी बेस्ड ई केवाईसी, ठीक है। जो केवाईसी आप यहाँ पे जाते हैं जैसे कि सीएससी सर्विस सेंटर पर, तो वहां पे जो केवाईसी होता है वही केवाईसी आप यहां से भी कर सकते हैं। यहाँ पे आधार नंबर डालेंगे, सर्च पे क्लिक करेंगे, आपको मोबाइल नंबर मांगेगा, ओटीपी आप डालेंगे, सर्च करेंगे, ओटीपी डालेंगे और उसके बाद यहाँ पे आपका केवाईसी हो जाता है, ठीक है। तो ये तो पहली सर्विस आपकी हो गई, ठीक है। दूसरी सर्विस, आप लोगों में से बहुत सारे भाई ये भी कमेंट करते हैं कि हमें Aadhaar card PAN card link करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं Aadhaar link, Aadhaar card and PAN card, यहाँ पे क्लिक करेंगे, डायरेक्ट यहाँ से आप Aadhaar card PAN card click करके लिंक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और आधार कार्ड पैन कार्ड के लिए डायरेक्ट आप यहाँ पे लिंक के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। कैसे लिंक करना है पूरी जानकारी यहाँ पे आपको दी जाएगी, ठीक है। आप यहाँ पे देख लीजिएगा कैसे आपको लिंक करना है आधार कार्ड पैन कार्ड, ठीक है, वो सब कुछ आपको यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है।
उसके बाद और भी आपको बहुत सारे और भी सर्विस देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे कि अप्लाई फॉर प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि योग केंद्र, ठीक है, यहाँ पे आपको ये भी ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे उज्ज्वला योजना के तहत जैसे कि आपको पता होगा कि फ्री में सिलेंडर कनेक्शन मिलता है, गैस कनेक्शन, वो भी उज्ज्वला योजना के लिए यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे पीएम किसान सम्मान निधि, आधार कार्ड यहाँ पे देख सकते हैं, check online your Aadhaar card details, ठीक है, आधार कार्ड भी यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, स्टेटस भी चेक कर सकते हैं और भी बहुत सारे आपको यहाँ पे सर्विस मिलते हैं। अगर आप ऑल सर्विस देखना चाहते हैं कि हमें जिस भी सर्विस में काम करना है, जैसे कि ई डिस्ट्रिक्ट का काम आपको चाहिए तो ई डिस्ट्रिक्ट का काम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपके डिस्ट्रिक्ट में जो जो सर्विस यहाँ पे अभी चालू है वो सर्विस का आप यूज कैसे करेंगे। जैसे कि आपको यहाँ पे एडवांस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जब यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे कैटेगरी आपसे पूछी जाती है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। कैटेगरी में तो आपको बहुत सारे कैटेगरी आपको आ जाते हैं, तो यहाँ पे क्लिक नहीं करना है, आपको सेलेक्ट स्टेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जिस भी स्टेट से आप होंगे, ठीक है, उस स्टेट को यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि हम जो भी स्टेट से है, जैसे कि छत्तीसगढ़ है तो यहाँ पे छत्तीसगढ़ क्लिक करेंगे, बिहार से है तो बिहार क्लिक करेंगे, झारखंड से है तो झारखंड क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ही हम सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो हमारे स्टेट में जितने भी सर्विस आप देखेंगे वो सभी सर्विस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे कि देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ और भी बहुत सारे सर्विस, ठीक है। यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि नहीं आप दूसरे किसी डिस्ट्रिक्ट से है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और जिस भी स्टेट से होंगे वो स्टेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे कि एक सौ इक्कीस सर्विस सिर्फ बिहार में है, ठीक है। और यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि पॉपुलर में कौन सी सर्विस है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं रिसेंट में अभी कौन सी सर्विस चालू हुई है, ठीक है। ये दोनों ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। अब दोस्तों बहुत सारे मेरे भाई ये भी क्वेश्चन करेंगे, हमें पैन कार्ड बनाना है तो पैन कार्ड हम कैसे बना सकते हैं और पैन कार्ड के लिए हम अप्लाई कैसे करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे डायरेक्ट आपको क्या करना है, क्लिक करना है, यहाँ पे पैन कार्ड के लिए यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है P A N PAN C A R D, ठीक है। यहाँ पे इतना ही सिर्फ सर्च करना है और यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही दोस्तों सर्च करेंगे यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शन तो मिल ही जाते हैं। साथ में यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है apply online for new PAN card creation and PAN card information, ठीक है। आप यहाँ पे नया पैन कार्ड बना भी सकते हैं, पैन कार्ड के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं और पैन कार्ड अपडेट भी कर सकते हैं, ठीक है। मतलब पैन कार्ड में नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस ये सब कुछ चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे apply online new PAN card पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे।
जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आप यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं कि आपने यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई, यहाँ से जो PAN card आप बनाएंगे, यहाँ से आप 10 से 15 मिनट या आधे घंटे या 1 घंटे में आपका PAN card, आपका अगर आधार कार्ड से आप बना रहे हैं, आधार कार्ड में मोबाइल नंबर आपका लिंक है, अगर आप बनाते हैं PAN card तो आपको 1 घंटे के अंदर आपके ईमेल आईडी पर आपका PAN card आ जाता है, ठीक है। उसके बाद घर पे भी आपको 5 से 10 दिनों के अंदर आपका PAN card पहुंच जाता है, ठीक है। तो ये सभी काम आप यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे अप्लाई पर, यहाँ पे न्यू PAN card बनाना है, नया PAN card बनाना है तो न्यू PAN card पे क्लिक करेंगे। अगर आपको PAN card में अपडेट करना है तो यहाँ पे देख सकते हैं चेंज और क्रिएशन PAN card पे रीप्रिंट भी करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। नया PAN card बनाना है तो न्यू पे क्लिक करेंगे। कैटेगरी वाले ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ पे इंडिविजुअल, नॉन इंडिविजुअल जो भी आप हैं, ट्रस्ट आप चलाते हैं, लिमिटेड कंपनी है आपकी, तो ये सब सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद टाइटल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, श्रीमान, श्रीमती, कुमारी, आप अगर कोई लड़का है तो यहाँ पे श्री पे क्लिक करेंगे। अगर आप शादीशुदा लड़-, लड़की है तो यहाँ पे आप श्रीमती पे क्लिक करेंगे। अगर आप, अ, मतलब शादीशुदा नहीं है, आप लड़की है तो यहाँ पे आप कुमारी पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे श्री पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे लास्ट नेम, फर्स्ट नेम और मिडिल नेम आएगा, ठीक है। यहाँ पे पहला जैसे कि फर्स्ट नेम डाल देंगे, उसके बाद मिडिल नेम डाल देंगे, उसके बाद लास्ट नेम डाल देंगे। जो आप फॉर्म जो भरते हैं, कोई भी फॉर्म भरते हैं वैसे ही फॉर्म यहाँ पे भी भरना है, ठीक है। और आप यहाँ से PAN card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपने दोस्तों देखा यहाँ पे बहुत सारी सर्विस आपको देखने को मिलती है और यहाँ पे कोई भी रजिस्ट्रेशन की जरूरत आपको नहीं है, ठीक है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना ही नहीं है आपको, यहाँ पे ऑल सर्विस आप यहाँ पे कर सकते हैं यूज। तो दोस्तों कैसी लगी ये video comment में जरूर बताइएगा। video अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।